नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आपको मेरे चैनल में। आज हम करने जा रहे हैं MCQs उत्तराखंड भौगोलिक संरचना व भौगोलिक विभाजन के ऊपर। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। हमारा पहला प्रश्न है, ट्रांस हिमालय व उच्च हिमालय को अलग करने वाली फॉल्ट लाइन कहलाती है। ट्रांस हिमालय और उच्च न्यायालय को हिमालय को अलग करने वाली फॉल्ट लाइन कहलाती है इंडो सांको भ्रंश। इंडो सांको भ्रंश, ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है। उसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चमोली जिला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चमोली जिला। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं? किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं? ऑप्शन सी है तराई क्षेत्र में। ऑप्शन सी तराई क्षेत्र। अगला प्रश्न है, पूर्व से पश्चिम तक उत्तराखंड राज्य की लंबाई है। पूर्व से पश्चिम तक उत्तराखंड राज्य की लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। ऑप्शन ए तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? इसका सही उत्तर है छियासी प्रतिशत भाग उत्तराखंड का पर्वतीय है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है। उत्तराखंड की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है नंदा देवी। ऑप्शन ए नंदा देवी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, स्वर्ग स्वर्गरोहिणी पर्वत शिखर किस जिले में है? स्वर्गरोहिणी पर्वत शिखर किस जिले में है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उत्तरकाशी। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी उत्तरकाशी। सुरकंडा पर्वत श्रेणी किस क्षेत्र का अंग है? सुरकंडा पर्वत श्रेणी है आपका मध्य हिमालय का अंग, मध्य हिमालय, ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किस हिमालय का अधिकांश भाग वर्ष भर हिमाच्छादित रहता है? मतलब हमेशा वहां बर्फ रहती है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी महान हिमालय। सही उत्तर है ऑप्शन सी महान हिमालय। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के कितने जिले उत्तर प्रदेश से सीमा बनाते हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पांच जिले। ऑप्शन सी पांच जिले। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, कामेट पर्वत शिखर की ऊंचाई है। कामेट पर्वत शिखर की ऊंचाई है सतहत्तर छप्पन मीटर, सात हजार सात सौ छप्पन मीटर हमारे कामेट पर्वत की ऊंचाई है। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य की सर्वाधिक ऊंचाई वाली अधिकांश पर्वत चोटियां स्थित है। ऑप्शन ए चमोली में। ऑप्शन ए चमोली में।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, गैरसैंण किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? गैरसैंण किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? इसका सही उत्तर है दूधातौली। दूधातौली। अगला प्रश्न है, मध्य हिमालय क्षेत्र कितने जिलों में फैला हुआ है? मध्य हिमालय क्षेत्र फैला हुआ है आपका नौ जिलों में। मध्य हिमालय क्षेत्र फैला हुआ है आपका नौ जिलों में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई। अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है आपका option B 625 kilometre. Option B 625 kilometre. अगला प्रश्न है, विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी स्थित है। विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी स्थित है वृहत हिमालय। ऑप्शन डी वृहत हिमालय। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का पामीर, उत्तराखंड का पामीर दूधातौली श्रेणी अंग है किसका? मध्य हिमालय का। मध्य हिमालय का ऑप्शन सी। राज्य में प्रमुख मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा स्थित है। राज्य में मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा स्थित है वृहत एवं मध्य हिमालय के बीच। वृहत एवं मध्य हिमालय के बीच। अगला प्रश्न है हमारा, सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रखने वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रखने वाला जिला है आपका ऑप्शन ए पिथौरागढ़। अगला प्रश्न है, हिमालय का सबसे नवीन क्षेत्र कहा जाता है शिवालिक क्षेत्र को। ऑप्शन डी शिवालिक क्षेत्र को। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से राज्य का कौन सा जिला पूर्णतः आंतरिक है? निम्न में राज्य का कौन सा जिला पूर्णतः आंतरिक है? इसका सही उत्तर है option B Tehri. Option B Tehri. बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। सर्वाधिक मानव जनघनत्व किस क्षेत्र में पाया जाता है? सबसे ज्यादा मानव कहाँ है बाय एरिया? उसका सही उत्तर है option B Doon. Option B Doon. बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। उत्तराखंड का न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला है आपका चंपावत। ऑप्शन ए चंपावत। अगला प्रश्न है, बंदरपूंछ पर्वत शिखर किस जिले में है? बंदरपूंछ शिखर किस जिले में है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उत्तरकाशी। सही ऑप्शन है उत्तरकाशी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में कुल कितने जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं? कितने जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच। सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य के किस जिले की सीमा सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पौड़ी। तो दोस्तों इसी के साथ अपने वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो अगर पसंद आ रहे हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।